सावन का महीना क्यों होता है भोलेनाथ को प्रिय? क्यों सावन में सोमवार के व्रत रखने से मिलता है लाभ?
हर हर महादेव दर्शकों, सबसे पहले आपको मेरे और मेरे पूरे चैनल की तरफ से सावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आज से सावन का महापर्व शुरू हो गया है और 19 अगस्त तक सावन का ये दौर चलेगा। तो आपको बता दें कि ये सावन पर्व का भक्त बेसब्री से पूरे सालों साल इंतजार करते हैं। तो इसी मौके पर आज हम भी जानेंगे कि आखिर भोले बाबा के लिए क्यों खास है सावन का महीना। साथ ही सावन में अगर आप सोमवार के व्रत रखते हैं तो वो आपके लिए कितना लाभदायक है। इन सब चीजों को लेकर चलिए आपको इस वीडियो में जानकारी देते हैं।
हिंदुओं के लिए सावन का महीना बहुत महत्वपूर्ण महीना माना जाता है। यह महीना भक्ति और आध्यात्मिकता का महीना होता है। सावन का महीना भगवान शिव का प्रिय महीना माना जाता है, इसीलिए भगवान शिव की विशेष कृपा पाने के लिए इस पूरे महीने भोलेनाथ और माता पार्वती की खास पूजा अर्चना की जाती है। कुछ शिव भक्त सावन के पूरे महीने का व्रत रखते हैं और कुछ भक्तजन सावन के प्रत्येक सोमवार के व्रत रखते हैं। इस दौरान भोलेनाथ का जलाभिषेक करने के साथ-साथ उनकी विशेष पूजा अर्चना भी की जाती है। अब सवाल कि सावन का महीना क्यों होता है भोलेनाथ को प्रिय, तो बता दें कि सावन के महीने को भगवान शिव का सबसे प्रिय और खास महीना माना जाता है। इसीलिए ही भगवान शिव की विशेष कृपा पाने के लिए सावन के महीने में विशेष रूप से उनकी पूजा अर्चना की जाती है। भगवान शिव को सावन का महीना क्यों प्रिय है, इसके पीछे एक पौराणिक कथा भी है और पौराणिक कथा के अनुसार धार्मिक ग्रंथों दक्ष प्रजापति के विशेष यज्ञ के दौरान राजा दक्ष के द्वारा अपनी पुत्री के पति भगवान शिव का अपमान किया गया। अपने पति के अपमान से क्रोधित होकर माता सती ने अपने पिता राजा दक्ष के यज्ञ की अग्नि में कूदकर अपने प्राण त्याग दिए थे। माता सती ने प्रण लिया था कि दोबारा जब भी उनका जन्म होगा तब वह सिर्फ भगवान शिव को ही अपने पति के रूप में स्वीकार करेंगी। माता सती का दूसरा जन्म राजा हिमालय की पुत्री पार्वती के रूप में हुआ था। कुछ समय बाद माता पार्वती ने भगवान शिव को पति के रूप में पाने के लिए सावन के महीने में कठोर तपस्या की। उनकी इस कठोर तपस्या से भगवान शिव प्रसन्न हुए और माता पार्वती ने दोबारा भगवान शिव को पति के रूप में प्राप्त किया। मान्यता है कि माता पार्वती की सावन में की गई कठोर तपस्या के कारण ही भगवान शिव को सावन का महीना विशेष प्रिय है। साथ ही अगला सवाल कि सावन में सोमवार व्रत रखने से क्यों लाभ मिलता है और क्या लाभ मिलता है, तो बता देते हैं कि यूं तो प्रत्येक सोमवार का अपना महत्व है, लेकिन सावन के सोमवार का व्रत रखने से अपार लाभ मिलता है। मान्यता है कि सावन में शिव जी की आराधना और सोमवार व्रत रखने से वह अत्यंत शीघ्र ही प्रसन्न होते हैं और मनोवांछित सभी कामनाओं की पूर्ति करते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सावन सोमवार का व्रत करने, पुत्र की इच्छा करने वाले को पुत्र, विद्यार्थियों को विद्या, धनार्थी को धन, मोक्ष चाहने वालों को मोक्ष, कुंवारी कन्या को मनोनुकूल पति और सुहागिनों को अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। तो ये वो महत्व हैं जो कि सोमवार का व्रत रखने से मिलते हैं सावन में।
तो आपको हमारी वीडियो कितनी लाभदायक लगी, कितनी आपको इंफॉर्मेशन हमारी वीडियो से मिली, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हर हर महादेव।